Hello दोस्तों, फिर से एक बार मेरा चैनल पे स्वागत है। मेरा चैनल Technical Extension पे टेक्निकल अपडेट आपको मिलते रहते हैं। आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे आप लोग MP4 to MP3 convert कर सकते हैं, वो भी VLC media player से। यानी आपको कोई भी अलग से कन्वर्टर इंस्टॉल करने का दरकार नहीं है आपका पीसी या लैपटॉप में। तो जल्दी से हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए VLC media player है, इस पे डबल क्लिक करने से VLC media player open हो गया। अब हमको देखना है कि यहाँ पे कन्वर्ट कैसे होता है। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा एक छोटा सा वीडियो है, जो वीडियो हम एक बार प्ले करके हम आपको दिखा देते क्या है।
तो वीडियो पसंद आने से जल्दी से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को अपने दोस्त लोगों के साथ। चलिए देखते हैं।
तो ये पाँच सेकंड का एक वीडियो है, ये पाँच सेकंड का वीडियो को हम लोग MP3 में Convert करेंगे। तो सबसे पहले आपको जो करना होगा, यहाँ पे मीडिया में जाते हुए आपको कन्वर्ट एंड सेव में क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको फाइल पे सिलेक्ट करते हुए आपको यहाँ पे ऐड करना होगा। तो ये डेस्कटॉप में मेरा जो वीडियो है इसको हम ऐड कर दिए दोस्तों। और यहाँ पे देखिए जो डाउन एरो है कन्वर्ट एंड सेव के बगल में, इस पे क्लिक करना है आपको और कन्वर्ट पे क्लिक करना है। कन्वर्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिएगा आपका कन्वर्ट मोड या प्रोफाइल, मतलब किसमें कन्वर्ट करोगे आप, वो इस यहाँ पे फाइल Extension सब रहता है। देखिए यहाँ पे MP3 TS है, वेब है, ऑग है, टीएस है, बहुत सारा फाइल है। तो हम लोग यहाँ से चूज करेंगे ऑडियो MP3 को, जो मेरा पहले सिलेक्ट हुआ था। आप आपको चूज करना है कि डेस्टिनेशन फाइल, यानी आपका जो आउटपुट फाइल होगा वो कहाँ पे सेव होगा। तो हम ब्राउज करते हैं। ब्राउज करने के बाद मेरा डेस्कटॉप दिखता है आपको। तो यहाँ पे हम लोग पहले डेस्कटॉप में न्यू फोल्डर एक क्रिएट कर लेते हैं, जिसका नाम दे देते हैं आउटपुट बोल के। और यहाँ पे देखिए आउटपुट फोल्डर आ गया डेस्कटॉप में। तो यहाँ पे हमको ये नाम काट के मैं Technical Extension डाल देता हूँ। यहाँ पे Technical Extension हो गया। और कंटेनर्स MP3 जो है ये बाय डिफॉल्ट जो आएगा दोस्तों वही रखना है आपको, और सेव करना है। और उसके बाद आपको स्टार्ट पे दबाना है। तो देखिए जब स्टार्ट हम किए इसके बाद ये ऑलरेडी आपका हो चुका है। ये देखिए फाइल आ गया ऑटोमेटिकली। तो ये फाइल Convert हो गया और ये है आपका ऑडियो फाइल 78.7 KB। दोस्तों आप वीडियो को अंत तक देखना, मैं दो एरर के बारे में भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि दो एरर भी आपको आ सकता है VLC media player से Convert करने के समय। तो आप वीडियो को अंत तक देखिए। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि जो MP3 file Convert हुआ है।
तो वीडियो पसंद आने से जल्दी से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को अपने दोस्त लोगों के साथ। चलिए देखते हैं।
तो दोस्तों ये फाइल MP4 file जो था वो देखिए ये MP3 file में Convert हो चुका है। और यहाँ पे डिटेल्स में चलते हैं तो देखिए 128 kbps में ये Convert हुआ है दोस्तों। अब मैं आपको दिखाता हूं कि एरर कैसे आता है। तो दोस्तों ये जो VLC media player है, यहाँ पे नीचे में जो आपको टूल बार दिख रहा है, यहाँ पे प्ले, पॉज, नेक्स्ट हर बटन आपको मिल जाता है। इसके बगल में यहाँ पे आप देखिएगा click to toggle between loop all, loop one and no loop. तो दोस्तों ये बटन आपको ऑफ रखना है। अगर आप इसको ऑन रखते हैं तो क्या होता है, आपका जो प्रोसेस है Convert का वो बार बार रैंडमली चलता रहता है और उसके कारण आपको एक एरर मैसेज आता है कि ओवरराइट वाला एक एरर मैसेज आपको दिखता है। तो चलिए मैं आपको एक बार ऑन करके दिखा देता हूं। अगर ये ऑन रहता है किसी के पास तो प्रॉब्लम क्या आता है। तो हम लोग फिर से गए कन्वर्ट एंड सेव पे।
यहाँ पे देखिए ये ऑलरेडी यहाँ पे दिया हुआ है, तो हम लोग यहाँ से सिलेक्ट करेंगे कन्वर्ट और हम लोग डेस्टिनेशन फोल्डर वही आउटपुट ही रखेंगे, लेकिन नाम हम दूसरा दे देते हैं, मान लीजिए टीई दे दिए, ओके। और ये MP3, आप देखिए जैसे ही मैं सेव पे क्लिक करूंगा और देखिए स्टार्ट पे क्लिक करते हैं, इसका प्रोसेस चालू होने के लिए ये देखिए आपका एक एरर मैसेज बार बार दिखाएगा, ओवरराइट कीप एग्जिस्टिंग फाइल बोल के आएगा, the output file already exist, क्योंकि दोस्तों ये लूप में चला गया, ये जो प्रोसेस है आपका जो कन्वर्ट का प्रोसेस है वो आपका लूप में चला गया है, तो बार बार वो कोशिश कर रहा है कन्वर्ट करने के लिए, तो बार बार अगर कन्वर्ट करेगा ये आउटपुट फोल्डर में तो उसको T E dot M P three दिखेगा, इसीलिए ओवरराइट का मैसेज आता है। ऐसा सिचुएशन पे आपको एक ही चीज करना होगा, ये कभी भी क्लोज नहीं होगा दोस्तों, ये देखिए आपका प्रोसेस चलता रहेगा। ये कोई वीएलसी का दोस्तों बग नहीं है, ये सेटिंग्स आपको करना होगा। कन्वर्ट करने के पहले आपको एक बार चेक कर लेना होगा कि आपका जो सेटिंग्स है वो प्रॉपरली है या नहीं। तो आपको इसको बंद करने के लिए ऑल्ट कंट्रोल और डेल दबाना है टास्क मैनेजर पे जाते हुए। यहाँ पे देखिए vlc media player आएगा, इसको आप एंटक्स कर सकते हो, तभी ये बंद होगा। तो फिर अगर आप वीएलसी को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको याद रखना होगा कि ये टॉगल बटन आपका ऑफ रहे, ओके। और इसके बगल वाला जो बटन है ये रैंडम, ये बटन भी आपको ऑफ रखना है। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने से लाइक शेयर और कमेंट कर देना दोस्तों। आप अगर चैनल पे नए हैं तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरा हर नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।